देखिए इस प्रकार के प्रश्न में आपको काटना जरूरी नहीं है, काटना तो आ जाएगा, लेकिन दशमलव का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है। दशमलव क्या रोल प्ले कर जाता है, दशमलव कहाँ लगेगा, दशमलव को हटाएं कैसे, ये सारी दिक्कतें स्टूडेंट के सामने आती रहती हैं। तो देखिए कुछ नहीं करना है, इसको साधारण से कैलकुलेशन बनाना है। सबसे पहले हमको करना क्या है, इसका दशमलव हटाना है। तो दशमलव हटाने के लिए ज्यादा मत सोचिए, ये देखिए कि दशमलव के बाद कितने अंक हैं। दशमलव के बाद यहाँ देखिए दो अंक है, यहां पर देखिए दशमलव के बाद एक अंक है, यहां देखिए दशमलव के बाद कितने अंक है, एक अंक है। तो कुल मिलाकर यहां पर दशमलव के बाद कितने अंक हो गए, इन सबको जोड़ लीजिए। तो दो एक तीन और एक कितना हो गया, चार। ठीक है, यहां पर देखिए दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक दो, दो अंक है ना। यहां देखिए कितने अंक हैं, एक दो। यहां देखिए कितने अंक हैं, दशमलव के बाद एक अंक है। यहां देखिए दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक अंक है। सबको जोड़ लीजिए। यहां पर देखिए टोटल कितने अंक हैं, दो दो चार पांच छह, छह अंक हैं टोटल। कितने अंक हैं, छह अंक है। अब इसको कभी भी बार बार मत लिखिएगा, इसको सीधे से ऐसे जोड़ा करिए। देखिए एक दो दशमलव के बाद जोड़ना है ना, तो एक दो दशमलव के बाद, अब यहीं से आगे गिनती पकड़ लीजिए, एक दो तीन चार, ऐसे सीधे सीधे जोड़िए। ठीक है, यहां पर देखिए एक दो तीन चार पांच छह, टोटल कितने हो गए, छह। अब क्या करना है, अब हमारा काम है जीरो लगाने का। तो जीरो कहां लगाएं, यहां पर देखिए कुल चार अंकों के बाद दशमलव है, यहां पर कुल छह अंकों के बाद दशमलव है। तो किसके पास कम है, इसके पास कम है कि इसके पास कम है? इसके पास कम है ना, कितना कम है, दो कम है, यहाँ चार है, यहाँ छह है। तो अगर इनको घटा दें छह में से चार तो कितना बचा, दो। ठीक है ना, यहाँ पर दो कम है, तो बस यहाँ पर आप क्या करिए, दो जीरो बढ़ा लीजिए और सारे दशमलव हटा दीजिए। सारे दशमलव क्या करिए, हटा दीजिए। अब ये सिंपल सा बन गया। दशमलव हटाने का तरीका मैंने क्या बताया, दशमलव के बाद जितने अंक हों वो लिख लीजिए, दशमलव के बाद जितने अंक हों वो लिख लीजिए, जिधर कम है उधर आप जीरो बढ़ा दीजिए उतने। बस ये काम आपको करना है। अब सारा दशमलव हट गया, अब सिंपल सा कैलकुलेशन बचा है, यहीं पर सीधे कैंसिल कर लेना है। देखिए क्या बचा है, ये बचा है ऊपर बहत्तर, बहत्तर के पहले जीरो है, कोई मतलब नहीं है, गुणा। अब ये क्या बचा, छत्तीस बचा, दशमलव हट गया, छत्तीस गुणा, और ये कितना हो गया, चौदह सौ, कितना, चौदह सौ। और बटे यहाँ नीचे क्या बचा, यहाँ बचा सात। देखिए सात के पहले अब जीरो जीरो है, कोई मतलब नहीं है जीरो होने का। गुणा यहाँ क्या बचा, आठ बचा, और यहाँ क्या बचा, नौ बचा, और यहाँ देखिए क्या बचा, दो बचा। बस ये सिंपल सा कैलकुलेशन कर लीजिए। कैसे करेंगे कैलकुलेशन, कि कैलकुलेशन करने का तरीका है, आप चाहे नीचे से और चाहे ऊपर से सबसे छोटी वैल्यू पकड़ा करिए और देखा करिए कि उसके अपोजिट कोई भी वैल्यू को वो पूरा पूरा काट पा रहा है कि नहीं काट पा रहा है। जैसे हम सात को पकड़ेंगे तो हम देखेंगे ऊपर किसी भी संख्या को ये पूरा पूरा काट रहा है कि नहीं काट रहा है। तो देखिए सात जो है ऊपर किसी भी संख्या को काट रहा है, चौदह को काट रहा है, तो सात एक कम सात और सात दूनी कितना हो गया, चौदह, और ये दो जीरो ऐसे ही लगे रहेंगे। ठीक है, अब बारी आई आठ की। आठ से कहेंगे ऊपर किसी भी संख्या को ये काट देगा, तो देखिए बहत्तर को काट देगा, तो आठ एक कम आठ, आठ नवैया कितना हुआ, बहत्तर।
नौ को देखेंगे, नौ किसी को काट देगा तो आप कहेंगे नौ तो इसी को सीधे सीधे काट देगा, ठीक है। अब देखिए दो, दो से काट लें, दो एक कम दो, चाहे तो इसको काट लीजिए चाहे इसको काट लीजिए, हम इसको काट लेते हैं, दो एक कम दो कितना हो गया, डबल जीरो आ गया। अब यहाँ पर क्या है, छत्तीस गुणा सौ, क्या बचा हमारे पास, छत्तीस गुणा सौ, तो ये आंसर कितना आ जाएगा, आंसर सीधे आ गया छत्तीस सौ। देखिए कितना आसान होता है, कैलकुलेशन तो बहुत आसान होता है, लेकिन बस दशमलव का हेरफेर हो जाता है, तो आंसर कभी-कभी गलत होने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए सबसे पहला काम है दशमलव को हटाना। तो दशमलव को हटाना मैंने बता दिया कैसे हटाना है। जैसे ही आपको देखना है कि दशमलव के बाद कितने अंक हैं, जहां पर कम है वहां पर आपको जीरो बढ़ाना है। एक छोटा सा एग्जाम्पल हम ऐसे ही आपसे पूछ लें कि अच्छा बताइए, जैसे ये लिखा हुआ, केवल आप लोग दशमलव को हटाना है, यहाँ पर कोई कैलकुलेशन नहीं करना है, केवल दशमलव को हटाइए। दो दशमलव तीन गुणा जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच गुणा यहाँ पर मान लीजिए जीरो दशमलव तीन बटे यहाँ लिखा है वन पॉइंट टू गुणा जीरो पॉइंट जीरो थ्री गुणा और ये लिखा है मान लीजिए टू पॉइंट वन। अब यहाँ पर दशमलव हटाइए, दशमलव हटाएंगे तो बताइए जीरो कहाँ बढ़ेगा, खुद से जरूर बनाइएगा। तो यहाँ पर देखिए दशमलव के बाद एक अंक है, दशमलव के बाद तीन अंक है, दशमलव के बाद एक अंक है, तो गिनेंगे कैसे, दशमलव के बाद एक, एक अंक यहाँ है, दशमलव के बाद एक दो तीन, तीन अंक यहाँ है, दशमलव के बाद एक अंक यहाँ है, तो सबको जोड़ लिया, तीन एक चार और एक कितना हुआ पांच, तो यहाँ टोटल कितने अंक है पांच। सीधे जोड़ा करिए, ये हमेशा सीधे जोड़ा करिए। देखिए दशमलव के बाद एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ कितने अंक हैं पांच, ठीक है। यहाँ पर देखिए दशमलव के बाद एक दो तीन चार, यहाँ कितने हैं चार, तो बताइए जीरो कहाँ बढ़ेगा, जीरो बढ़ेगा नीचे, ठीक है ना, इसके पास कम है। इसमें देखिए दशमलव के बाद केवल चार अंक हैं और इसमें दशमलव के बाद पांच अंक हैं, किसके पास कम है, इसके पास कम है ना, जिसके पास भाई कम होगा उसी को तो हम देंगे, तो घटा लीजिए, पांच में चार गया कितना एक, एक कम है, जिस बच्चे को नहीं आता वो समझ लीजिए इसको ऐसे घटा लेते हैं, पांच में चार गए एक, तो जिसके पास कम है, इसके पास चार है, इसके पास पांच है, इसके पास कम है ना, तो इधर एक जीरो बढ़ा लीजिए, बस ये जीरो बढ़ गया और सारे दशमलव क्या कर लीजिए हटा लीजिए, सारे दशमलव हट गए। तो इस तरह से हम लोग दशमलव को हटाते हैं और दशमलव अगर हट गया तो क्वेश्चन करना बहुत आसान हो जाता है। उम्मीद करता हूं कि आज का ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए और कॉन्सेप्ट को लेकर के। Okay, thanks for watching guys.